भारत ने एक अभुत्पुर्व सिद्धी हासल की है। भारत ने आज अपना नाम अंत्रिक्ष महाशक्ती स्पेस पावर की रूप में दर्ज करा दिया है। अब तक दुनिया के तीन देश अमेरिका, रूश और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी। अब भारत चौथा देश हैं जिसने आज यह सिद्धी प्राप्त की है। हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है। कुछी समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंतरीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर L.E.O. Low Earth Orbit में एक Live Satellite को मार गिराया है। L.E.O. Low Orbit में यह Live Satellite जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष था। उसे Anti-Satellite A-Sat missile द्वारा मार गिराया गया है। सिरफ तीन मिनिट में सभलता पूर्वक यह आप्रेशन पूरा किया गया है। मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन अप्रेशन था। जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी छमता की अवशक्ता थी। वैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिए गये हैं। हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात हैं। यह पराक्रम भारत मेही विक्सीत एंटी सेटलाइट एसैट मिसाइल द्वारा सिद्द किया गया है। सर्व प्रथम मैं मिशन सक्ति से जुड़े सभी DRDO वैज्यानिकों अनुसंधान करता हूं तता अन्य समंदीत कर्मियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। जिन्होंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया। आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द हैं। जो अलग-अलग शेत्रों के विकास में अपना बहु मुल्य योगदान दे रहे हैं। जैसे क्रिशी, रक्षा, सुरक्षा, आपदा प्रबंदन, डियास्टर मेनेजमेंट, संचार, कॉम्मिनिकेशन, एंटर्टेन्मेंट, टीवी, मौसम की जानकारिया, नेविगेशन, शिक्षा के खेत्र में, मेडिकल के खेत्र में। ऐसे अनेच खेत्र हैं। हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है। चाहे वो किसान हो, मच्छवारे हो, विद्यारती हो, सुरक्षा भल हो, दूसरी और, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जहाज हो, पानी के जहाज हो, या परिचालन की कोई भी बात हो, इन सभी जगह उपग्रहों का उप्योग किया जा रहा है। विश्व में स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है। शायद जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा। ऐसी स्थिति में इन सभी उपकरणों की सुरक्षा पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर है। आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुस्ति से और भारत की विकास यात्रा की दुरुस्ति से देश को एक नई मजबूती देगा। मैं आज विश्व समुदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है या तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है। भारत हमेशा से ही अंतरिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इससे इस नीती में कोई बडलाव नहीं आया है। आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथवा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है। हम आधूनिक तक्निक का उपयोग देश के 130 करोण नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं। इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहूल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है। हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहूल बनाना। प्यारे देशवासियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मूल देश भारत की सुरक्षा, भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनी की प्रगती है। आज का यह मिशन, आज का यह मिशन शक्ती इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था। आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट, समर्द राष्ट और शान्ति प्रिया राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए। यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़ें और अपने आपको बविशकी चुनवत्यों के लिए तैयार करें। हमें बविशकी चुनवत्यों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मक बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्निक को अपनाना ही होगा। सभी भारतमासी बविशकी चुनवत्यों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्ष है। मुझे अपने लोगों की करमता, प्रतिवध्यता, समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वास है। हमनी संदे एक जुढ होकर एक शक्तिशाली, खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें। मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ, जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्मत भी जुटा सके। सभी देश्वास्यों को आज की इस महान उप्लब्दी के लिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत छुप कामराएं, और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साध्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूँ। बहुत बहुत धन्वाद भारत माता कीजेए।